जय यीशु। प्रभु के वचन से हम देखेंगे रोमियो की किताब, उसका पहला अध्याय, उसका 16 और 17 पद। संत पौलुस कहते हैं, प्रभु की सेवा करने के बाद, संत पौलुस वो संत है जिसका नाम पहले शाऊल था और एक फरीसी था, यहूदी धर्म का सबसे बड़ा शिक्षक था वो, और उससे बड़े शिक्षक गमालियल के अधीन होकर उसने शिक्षा ग्रहण की थी। तो बहुत ज्ञानी व्यक्ति था, शास्त्री था, महाशास्त्री था। परमेश्वर के वचन को, यानी तोरा, ज़बूर, प्रॉफिट्स, नबी, बहुत अच्छा ज्ञान रखने वाला व्यक्ति था, परंतु यीशु मसीह को नहीं मानता था और यीशु मसीह के मानने वालों से बेहद नफरत करता था और उनके लिए अधिकार लेता था सरकार से। उस जमाने की धर्म के अधिकारियों से अधिकार लेकर जहां जहां मसीह विश्वासी लोग रहते थे वहां जाकर उन्हें सताया करता था, उन्हें पकड़वाता था, जेल में डलवाता था, मरवाता था, सब कुछ। ये शाऊल, जिसे हम संत पौलुस कहते हैं, जिसने आधी नया नियम की पुस्तक लिखी है बाद में, उसी के बारे में बता रहा हूं। और ये शाऊल एक बार यरूशलेम से दमास्कस की ओर जा रहा था। दमास्कस सीरिया में है, और रास्ते में दमास्कस की रोड पर जब घोड़े पर सवार और अपने सिपाहियों के साथ दमास्कस में मसीही विश्वासियों को पकड़ने जा रहा था, सताने जा रहा था, उनकी प्रार्थना सभाओं को बैन करने जा रहा था, शाऊल लगातार जहर उगल रहा था। उससे ज्यादा कट्टर व्यक्ति दुनिया के इतिहास में कभी पैदा नहीं हुआ। बहुत कट्टर था। एक तो धर्म का बहुत बड़ा ज्ञानी था और सबसे बड़ा विरोधी था मसीही विश्वास का। और इस प्रकार जब वो दमास्कस की रोड पर सिपाहियों के साथ जा रहा है, अचानक बादल, बहुत जबरदस्त बिजली चमकी, और बिजली चमकी ऐसी चमकी कि वो घोड़े पर चल रहा था, सारे घोड़े के सवार जमीन पर गिर पड़े। शाऊल भी गिर गया और उसके आंखों में रोशनी गायब हो गई।
और उसने आवाज सुनी, एक ज्योति चमकी और उस ज्योति में एक मनुष्य उसे दिखाई दिया और उसने कहा, हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है? शाऊल बोला, हे प्रभु, तू कौन है जिसे मैं सताता हूं? उसने कहा, मैं यीशु हूं, तू मेरे अनुयायियों को सताता है तो मुझे सताता है। प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को ये बताया कि ऐसा वक्त आएगा। और यहां पर ये शाऊल जो है जबरदस्त आग उगल रहा है मसीह विश्वासियों के विरुद्ध। और यहां दमास्कस की रोड पर प्रभु यीशु मसीह के दर्शन उसे मिलते हैं और वो ज्योति उसके ऊपर चमकती है, वो अंधा होकर नीचे गिर पड़ता है, घोड़े से नीचे गिर जाता है। यही शाऊल, ये ऐतिहासिक पुरुष है। ये यहूदियों के और इज़राइल के इतिहास में फरीसी है, जो बड़ा फरीसी है। और गमालियल जो उस जमाने का बहुत बड़ा फिलोसफर और बहुत बड़ा पढ़ा लिखा व्यक्ति था, उसका ये स्टूडेंट था जिसका नाम शाऊल था। तब शाऊल से प्रभु ने कहा, उठ और दमास्कस को जा, जहां सीधी गली कहलाती वहां पर जा और देख, वहां मेरा दास अनानियास है। अनानियास आएगा, वो तेरे सर पर हाथ रखेगा, तेरे लिए प्रार्थना करेगा, तब तेरी आंखें खुलेगी, तब तू देखने पाएगा। और यही हुआ। जब शाऊल को लोग लेकर दमास्कस सिटी में गए और रखा उसको, तब अनानियास को परमेश्वर के दूत ने दर्शन दे के कहा कि देख, शाऊल नाम का व्यक्ति है, फलानी जगह रुका हुआ है, तू जा और उसके सर पर हाथ रख के दुआ कर, क्योंकि वो प्रार्थना कर रहा है। तीन दिन से उसने कुछ खाया पिया नहीं है, लगातार प्रार्थना में है। उसने मेरे दर्शन पाए और वो मेरे लिए दुख उठाएगा। अरे उन्होंने कहा, इस व्यक्ति के बारे में हम लोग भयभीत हैं, आप इसका नाम ले रहे हैं। हे प्रभु, वो तो तेरी कलीसिया को सताता है, तेरे लोगों को मरवाता है, और वो दमास्कस इसीलिए आ रहा था कि हम लोगों का नुकसान करे। उन्होंने कहा, नहीं, तुम जाओ और उसके सर पर हाथ रख के प्रार्थना करो ताकि उसकी आंखें खुल जाएं और वो देखने लगे। अनानियास जाते हैं और शाऊल के सर पर हाथ रखते हैं और कहते हैं, भाई शाऊल, जो यीशु मसीह तुझे दमास्कस के मार्ग पर मिला था, उसी ने मुझे तेरे पास भेजा है कि मैं तेरे लिए दुआ करूं, तेरी आंखें खुलें और तू पवित्र आत्मा से भर जा। उसी घड़ी उसकी आंखों से छिलके गिरे और वो देखने लगा और पवित्र आत्मा से भर गया और शाऊल से पॉल हो गया। उसने शाऊल से अपना नाम पौलुस रख लिया और प्रभु यीशु मसीह का चेला बन गया। और पूरी दुनिया में, पूरे यूरोप में आज उसी की, और शाऊल नहीं, आधे से ज्यादा नया नियम बाइबल का लिखा है। सोचिए, वही शाऊल है। परमेश्वर किसी के दुष्ट के मरने से प्रसन्न नहीं होता है। अगर आपका दुश्मन आपको परेशान करता है तो प्रभु आपके दुश्मन को मारने की इच्छा नहीं रखता। प्रभु यीशु मसीह उसे भी जीवन देना चाहता है, अनंत जीवन देना चाहता है। परमेश्वर का पुत्र यीशु मसीह अद्भुत युक्ति करने वाला पराक्रमी परमेश्वर है, अनंत काल का पिता है और शांति का राजकुमार है। वो शांति से मनुष्यों को शांति देना चाहता है, मनुष्यों को जीवन देना चाहता है, अनंत जीवन देना चाहता है। वो हमें मारना नहीं, बचाना चाहता है। इसीलिए उसको मसीहा कहा जाता है, अभिषिक्त बचाने वाला, यीशुआ मसीहा, यीशु अभिषिक्त मसीहा। यीशु का अर्थ है बचाने वाला, मसीहा बचाने वाला, अभिषिक्त बचाने वाला। और उसी शाऊल का लेख है रोमियो की किताब, जो बड़ी जबरदस्त किताब है, जिसमें प्रभु यीशु मसीह के साथ रहने वाले उन मसीही चेलों ने भी प्रभु यीशु मसीह को इतना नहीं जाना था जितना इस यीशु मसीह के लोगों को नफरत करने वाले ने यीशु को पहचाना था। जितनी, जितनी ताकत से वो घृणा करता था शाऊल, उससे सौ गुनी, सौ गुने मन से यीशु से प्रेम करने लगा। वो चेलों से ज्यादा यीशु मसीह से प्रेम करने लगा। वो कलीसिया के लिए अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिया। भयभीत नहीं होता था, ज्ञानी मनुष्य था, परंतु जिस ज्ञान को वो जानता नहीं था वो ज्ञान उसे मुफ्त में मिला। यीशु मसीह का ज्ञान, अद्भुत युक्ति करने वाले पराक्रमी परमेश्वर का ज्ञान, परमेश्वर के पुत्र का ज्ञान, जीवन का ज्ञान, अनंत जीवन का ज्ञान। व्यवस्था तो वो जानता था, बहुत भारी व्यवस्था के हिसाब से तो बड़ा पवित्र आदमी था वो, और व्यवस्था के हिसाब से जो कर रहा था वो ठीक कर रहा था, लेकिन जब व्यवस्था से ऊपर उठकर उसने ईश्वर के ज्ञान को प्राप्त किया तो संपूर्ण मानव जाति को एक मानने लगा, एक सा मानने लगा। भेदभाव संत पौलुस बन गया, शाऊल से संत पौलुस बन गया। और क्या यहूदी, क्या यूनानी, क्या जेंटाइल्स, क्या अन्य जातियाँ, क्या छोटा क्या बड़ा, यहूदी लोग तो किसी के घर का पानी भी नहीं पीते थे गैर यहूदियों के, इतने छुआछूत करने वाले लोग हुआ करते थे। वो शाऊल था, वो पौलुस था, वही संत पौलुस था जो अन्य जातियों के घरों में जाकर खाना खाता था, पीता था। और उसने प्रभु के दर्शन के बाद समझ लिया कि मनुष्य एक ही पिता की संतान है, मनुष्य एक ही सृष्टिकर्ता की औलाद है, एक ही परमेश्वर है, एक ही सृष्टिकर्ता है। और वो सृष्टिकर्ता हमारे जीवन काल में मनुष्य बनकर पृथ्वी पर प्रकट हुआ है, नाम यीशु रखा है और हमारे मध्य में आया। इसीलिए जब संत पौलुस को ये गहरा ज्ञान प्राप्त हुआ, पवित्र आत्मा का प्रकाशन मिला, तब उन्होंने लिखा है सोलह पद से, रोमियो की किताब उसका पहला अध्याय उसका सोलह पद, क्योंकि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता। सुसमाचार, गुड न्यूज, भले समाचार से नहीं लजाता हूं, गॉस्पेल से नहीं लजाता, इसलिए कि वो हर एक विश्वास करने वाले के लिए, पहले तो यहूदियों के लिए, फिर यूनानी, और यूनानी का मतलब सभी लोग के लिए उद्धार के निमित्त परमेश्वर की सामर्थ्य है। सुसमाचार दुर्बल नहीं है। गुड न्यूज हमारे हृदय में आनंद लाती है। हमारा हृदय आनंद से भर जाता है जब खुशखबरी कोई सुनते हैं, कोई भला समाचार सुनते हैं, तो हमारा हृदय आनंद से भर जाता है। भला समाचार क्या है? क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिकता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रकट होती है, जैसा लिखा है, विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा। यानी सारी व्यवस्था के द्वारा जो हम धार्मिकता अपनी स्थापित करना चाहते हैं उसको हम स्थापित नहीं कर पा रहे हैं, परंतु विश्वास करने वाला विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराया जाता है। केवल विश्वास। विश्वास यही कि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का पुत्र है और उसने पवित्र आत्मा के द्वारा एक कुंवारी माता मरियम से जन्म लिया, शरीर धारण किया और हमारी खातिर उसने दुख उठाया, पाप का दंड मृत्यु क्रूस पर उठा लिया, प्राणों को त्यागा, कब्र में गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, चालीस दिन के बाद जीवित स्वर्ग पर उठाया गया। और जो कोई इस सुसमाचार पर विश्वास करेगा वही अनंत जीवन पाएगा, वही अनंत जीवन को प्राप्त करेगा। रोमियो की किताब उसका दस अध्याय पांच पद से हम पढ़ेंगे तेरह पद तक। रोमियो की किताब उसका दस अध्याय पांच पद से, बल्कि हम दस पहले पद से देख रहे हैं। हे भाइयों, मेरे मन की अभिलाषा और उनके लिए जो परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उद्धार पाएं, क्योंकि मैं उसकी गवाही देता हूं कि उनको परमेश्वर के लिए धुन रहती है, परंतु बुद्धिमानी के साथ नहीं। ये अपने यहूदी समाज के लोगों के लिए संत पौलुस कह रहे हैं, क्योंकि उनकी भी, उनको भी धुन थी, परमेश्वर की धुन थी, परंतु बुद्धिमानी के साथ नहीं, क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिकता से अनजान होकर अपनी धार्मिकता स्थापित करने का यत्न करके परमेश्वर की धार्मिकता के अधीन न हुए, क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिकता के निमित्त मसीह व्यवस्था का अंत है। हालेलुया। मसीह यीशु सारी व्यवस्थाओं का अंत है मनुष्य के उद्धार के लिए, क्योंकि मूसा ने लिखा है कि जो मनुष्य उस धार्मिकता पर जो व्यवस्था से है चलता है वो उसी से जीवित रहेगा, परंतु जो धार्मिकता विश्वास से है वो यूं कहती है, तू अपने मन में ये न कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा, अर्थात मसीह को उतार लाने के लिए, या अधोलोक में कौन उतरेगा, अर्थात मसीह को मरे हुओं में से जलाकर ऊपर लाने के लिए। क्योंकि वो क्या कहती है ये कि वचन तेरे निकट है, तेरे मुंह में है और तेरे मन में है। ये वही विश्वास का वचन है जो हम प्रचार करते हैं Yeshu Darbar से। और संत पौलुस 2000 साल पहले रोमियो की किताब में यही वचन लिख गए हैं कि यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करे और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुए में से जिलाया, तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। क्योंकि धार्मिकता के लिए मन से विश्वास किया जाता है और उद्धार के लिए मुंह से अंगीकार किया जाता है। पवित्र शास्त्र कहता है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित न होगा। यहूदियों, यूनानियों यानी अन्य जातियों और यहूदियों में कुछ भेद नहीं, इसलिए कि यीशु मसीह सबका प्रभु है और अपने सब नाम लेने वालों के लिए उद्धार है। क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा वो उद्धार पाएगा।
फिर जिस पर उन्होंने विश्वास नहीं किया वे उसका नाम कैसे लें, और जिसके विषय में सुना नहीं उस पर विश्वास कैसे करें, और प्रचारक बिना कैसे सुने, और यदि भेजे न जाएं तो कैसे प्रचार करें। प्रभु ने शाऊल को चुना, जो सबसे घोर विरोधी था मसीही विश्वास का और मसीही लोगों का और सुसमाचार का विरोधी था। परमेश्वर ने उसी को चुन लिया। इसके अंदर जील है, इसके अंदर वो मन है कि वो परमेश्वर को पूरे मन से खोज रहा है, भले ही बुद्धि से नहीं कर रहा है, शरीर से कर रहा है, लगा हुआ है। और उसी को परमेश्वर ने पकड़ लिया और उसी को अपने सुसमाचार का सबसे बड़ा, सदी का, इन 2000 सालों का सबसे बड़ा प्रचारक बना दिया, जिसका नाम संत पौलुस है। पूरी दुनिया उसके वचन और उसके प्रकाशन के बारे में और उसके भेद समझने के बारे में, जो परमेश्वर के भेदों का प्रगटीकरण संत पौलुस पर हुआ है, वो किसी पर नहीं हुआ। यही संत पौलुस कहते हैं, जैसा लिखा है, उनके पांव क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सुसमाचार सुनाते हैं, परंतु सबने सुसमाचार पर कान न लगाया। यशायाह कहता है, हे प्रभु, किसने हमारे समाचार पर विश्वास किया है? अतः विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। आज मसीह का वचन हमने आपको सुनाया है, और मसीह का वचन सुनाने का मतलब यह है कि मसीह वाकई में आपसे प्रेम करता है और आपसे बेहद प्रेम करता है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, जो प्रभु यीशु मसीह को जिसने बपतिस्मा यरदन नदी में दिया था, वो भी अपनी आंखों से गवाही देने के बाद वो कहता है कि ये देखो परमेश्वर का मेमना है, जगत के पाप उठा लिए जाता है। उसे प्रकाशन मिला। उसने जब यीशु मसीह को बपतिस्मा दिया तो बादल आसमान से पवित्र आत्मा कबूतर की नाई यीशु मसीह के ऊपर उतरा और ठहर गया, और आकाश से आवाज आई कि ये मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं प्रसन्न हूं। ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने कानों से सुना था, और उसके बाद यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जब जेल में डाल दिया जाता है तब वो अपने चेलों को भेजता है। लूका नबी की किताब उसका सात अध्याय, यूहन्ना अपने चेलों को भेजता है। लिखा है, यूहन्ना को उसके चेलों ने इस बात के बारे में समाचार दिया। क्या समाचार दिया? कि यीशु मसीह ने अभी अभी एक विधवा के बेटे को जिंदा किया है। यीशु मसीह ने कोढ़ी को शुद्ध किया है। यीशु मसीह ने जन्म के अंधे की आंखें खोली हैं। यीशु मसीह ने एक कैंसर की रोगी महिला को चंगा किया है। यीशु मसीह ने लंगड़े को चलाया है। यीशु मसीह ने एक फालिज के मारे हुए 38 वर्ष के बीमार रोगी को उठाकर खड़ा कर दिया है। यीशु मसीह दुष्ट आत्माओं को डांट कर निकाल देता है, लोग चंगे हो जाते हैं। रस्सियों में बांध कर लोग लाए जाते हैं और यीशु मसीह उन्हें चंगा करके भेज देता है। हजारों की संख्या में पांच पांच हजार लोग उसके पीछे पीछे घूमते थे, ये इतिहास में लिखा हुआ है। पांच रोटी दो मछली से पांच हजार पुरुषों को खिलाता था, स्त्री और बच्चों के अलावा। आश्चर्य कर्म और मिरेकल्स, साइंस एंड वंडर्स प्रभु यीशु मसीह कर रहे थे पूरे उस सीरिया देश में, पूरे मिडिल ईस्ट में। लोगों के सामने बहुत बड़ा चैलेंज था। फरीसी और महाशास्त्री लोग घबराए हुए थे। रोमी सल्तनत हिली हुई थी। रोमी सल्तनत सोच रही थी कहीं ऐसा ना हो कि जनता जिसी मनुष्य को सबसे बड़ी रोटी की जरूरत होती है और सबसे दूसरी जरूरत होती है तंदुरुस्ती की, चंगाई की, बीमारी रोग से चंगा होने की, ये दोनों काम यीशु मसीह कर रहे हैं। पांच रोटी दो मछली से पांच हजार को खिला रहे हैं, हर बीमारी को चंगा कर रहे हैं, जन्म के अंधे की आंखें खोल रहे हैं। इतने बड़ी बड़ी खबरें उस जमाने के इतिहासकारों ने लिखी हैं बाइबल के अलावा। तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के पास भी यह खबर पहुंचती है जिसने यीशु को बपतिस्मा दिया था। उसने अपने दो चेलों को भेजा यीशु के पास और ये कहा, पूछो जाकर उससे, क्या आने वाला तू ही है या हम किसी और की बाट जो है। बहुत तेरे मसीही लोग जो अपने नाम को क्रिश्चियन कहते हैं, ईसाई कहते हैं, आज भी यीशु मसीह को पहचानते नहीं हैं। आज भी मसीह यीशु को नहीं पहचानते कि वो कौन है और वो क्या कर रहा है। क्या वो जीवित है? क्या वो किसी धर्म का संस्थापक है? क्या उसने क्या उसे हम प्रभु और मुक्तिदाता माने? कैसा है वो? इसी प्रकार ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला भी सब कुछ जानते हुए भी यीशु के पास अपने मैसेंजर को भेजता है और सवाल करता है, क्या आने वाला तू ही है मसीहा जिसका हम इंतजार कर रहे हैं, मसीहा जिसका पूरा इज़राइल आज भी इंतजार कर रहा है? मतलब इज़राइल इतना कंफ्यूज हो गया था उस जमाने में, जो आज भी कंफ्यूज्ड है कि मसीहा के बारे में इंतजार कर रहा है। वो ये सोच रहे हैं कि मसीहा आया ही नहीं है, अभी आने वाला है, और मसीहा आएगा तो दुनिया के पूरे राज्य को ऑर्डर में ले आएगा, संसार का वो राजा होगा और यरूशलेम से राज्य करेगा। कोई दूसरा मसीहा नहीं है, यही यीशुआ मसीहा है जिसकी भविष्यवाणियां पूरी हुई हैं। भविष्यवक्ताओं की दी हुई सारी भविष्यवाणियां प्रभु यीशु मसीह के जन्म से लेकर मृत्यु तक और जी उठने के बाद स्वर्ग में उठाए जाने तक और स्वर्ग से आने वाली भविष्यवाणी ये पूरी होनी है, उसका इंतजार है। लेकिन उसने क्या कहा है? उससे पहले कि यीशु मसीह आए इस संसार में अपने राज्य की, स्वर्ग राज्य की स्थापना करे, क्योंकि वो स्वर्ग राज्य का मालिक है और स्वर्ग राज्य हर मनुष्य चाहता है। कोई मनुष्य किसी जाति किसी धर्म का हो, स्वर्ग जाना चाहता है। और मरने के बाद उसके बाल बच्चे उसकी फोटो पर स्वर्गीय लिख देते हैं। ये सत्य है, क्योंकि स्वर्ग जाने की इच्छा हर मनुष्य की है और वो इच्छा परमेश्वर अपने पुत्र यीशु मसीह के द्वारा स्वर्ग राज्य को पृथ्वी पर लाकर कर रहा है। और स्वर्ग राज्य की शुरुआत, बिगिनिंग 2000 साल पहले हो चुकी है परमेश्वर के पुत्र के आने के बाद। परंतु स्वर्ग राज्य आने से पहले प्रभु का वचन, भविष्यवाणी का वचन जो यीशु ने खुद कहा है मत्ती रचित सुसमाचार उसके 24 अध्याय और 14 पद में, कि परमेश्वर के राज्य का यह सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा ताकि सब जातियों पर गवाही हो और फिर अंत आ जाएगा। मेरे प्रियो, अंत आने से पहले, संसार और संसारिकता के राज्य की समापन होने से पहले परमेश्वर के राज्य की स्थापना होने से पहले प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार पूरे जगत में प्रचार किया जाना आवश्यक है। परंतु जो परमेश्वर के राज्य में छोटे से छोटा है, हम लोग हैं जो यीशु मसीह के द्वारा, उन पर विश्वास करने के द्वारा परमेश्वर की संतान ठहराए गए हैं, वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले भी इसी बड़े हैं। हालेलुया। कितना बड़ा स्टेटस, कितनी बड़ी, कितना बड़ा हमें ओहदा प्रभु यीशु मसीह ने दिया है। क्योंकि यीशु के वचन में लिखा है यूहन्ना के एक अध्याय और बारह पद में कि जितनों ने उस पर विश्वास किया, यीशु पर विश्वास किया कि परमेश्वर का पुत्र है, मेरा मुक्तिदाता है, मेरा उद्धार करता है, मेरे पापों को अपनी देह पर उठाकर क्रूस पर चढ़ गया था, मेरे लिए मारा गया, मेरे लिए गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में जी उठा और फिर आने वाला है दुनिया में। जो इस बात पर विश्वास करता है वो विश्वासी है, वही विश्वासी है और यीशु मसीह का चेला है। और उसके लिए प्रभु का वचन कह रहा है कि जितनों ने इस यीशु पर विश्वास किया उन सबको यीशु मसीह ने परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दे दिया और पवित्र आत्मा दे दिया। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा कौन है? ईश्वर है। पवित्र आत्मा ईश्वर का आत्मा है, क्योंकि हम उस आत्मा के बिना इस संसार में जय प्राप्त नहीं कर सकते। संसार है क्या? संसार कौन है? हम खुद हैं, मनुष्य शरीर। संसार की अभिलाषाएं हैं, आंखों की लालसाएं, शरीर की लालसाएं, जीविका का घमंड, लोभ, लालच, झूठ, फरेब, हर प्रकार की वो लालसाएं जिसे हम पूरा करना चाहते हैं, दूसरे मनुष्य को दुख देने के बाद भी, इस प्रकार की लालसाएं संसारिक हैं। इस संसारिक लालसाओं पर आप अपने शरीर से और मनुष्य अपनी आत्मा से जय नहीं पा सकता। उसे ईश्वर की सहायता की जरूरत है। He needs the help of the help of God. मनुष्य जो लालसाओं में पैदा होता है, जन्म लेता है, जन्म से ही वो जलन और बुराई उसके जीवन में जन्म लेती है साथ साथ। उसके ऊपर हम कैसे जय पाएं? उसके लिए हमें ईश्वरीय शक्ति की आवश्यकता है। और वही शक्ति प्रभु यीशु मसीह ने जो उनके ऊपर थी, जिस महाशक्ति, जिस पवित्र आत्मा के द्वारा माता मरियम गर्भवती हुई और प्रभु यीशु मसीह के ऊपर जो पवित्र आत्मा, जब वो यीशु मसीह शरीर धारण करके पृथ्वी पर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से बपतिस्मा लिए यरदन नदी में और खड़े हुए बाहर, तो कबूतर के समान उनके ऊपर जो उतरा वो पवित्र आत्मा था। यीशु मसीह शरीर में है और शरीर में पाप को हराना है, मनुष्य को नहीं, पाप को। आज भी हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। पाप कहीं बाहर नहीं रहता, पड़ोस में नहीं है, मेरे अंदर है। जिसने अपने ऊपर जय पाली उसने बड़ी सेना पर जय पाली है। जिसने अपने क्रोध पर जय पाली, जिसने अपनी ईर्ष्या पर जय पाली, जिसने अपनी जलन पर, लालच पर, लोभ के ऊपर जय पाली, उसने जगत जीत लिया है। हालेलुया। और हम जानते हैं कि मनुष्य कुछ भी सब पर जय पाले, उसके बाद भी जीविका का घमंड ऐसी चीज है, उस पर जय नहीं पा पाता है। यानी हम बड़े संत बन जाएँ तो हम संतई का घमंड हो जाता है। हम बहुत बड़े संत हैं, बहुत पहुँचे हुए हैं, हम बहुत बड़े सिद्ध हो गए। हम सिद्ध हो गए तो सिद्ध ही का घमंड आ गया। वो भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें सिद्ध करने वाला भी परमेश्वर का आत्मा है, वही पवित्र आत्मा है जिसे प्रभु यीशु मसीह ने अपने विश्वास करने वालों के लिए भेजा है, एक मददगार के रूप में, एक सहायक के रूप में। यदि आज आप पवित्र आत्मा को प्रभु यीशु से मांगोगे तो वो देगा, और उसकी सहायता से हम संसार पर जय पाएँगे। संसार हमारे अंदर है, बाहर कम अंदर ज्यादा है, इससे हमें जीतना है। तब हम पड़ोसी से अपने समान प्रेम कर पाएँगे। तब हम परमेश्वर से, जिसे कभी किसी ने देखा नहीं, विश्वास के द्वारा प्रेम कर सकेंगे। पवित्र आत्मा की जरूरत है। पवित्र आत्मा हमारी आँखें खोल देगा। हम मनुष्य को अपनी समानता और सूरत में देखने लगेंगे। हम किसी को जाति और धर्म के आधार पर उसको नहीं देखेंगे। हमारी आँखें ईश्वर की आँखें हो जाएँगी। हमारा मन ईश्वर का मन हो जाएगा। हमारा मन माइंड ऑफ क्राइस्ट हो जाएगा, यीशु मसीह का मन हो जाएगा। और यीशु मसीह तो किसी से भेदभाव नहीं करता। तो यीशु मसीह के मानने वाले भेदभाव क्यों करेंगे? परमेश्वर के जिनकी आँखें खुल जाएँगी वो आपकी जाति और धर्म के आधार पर भेदभाव कर ही नहीं सकते। सिद्धता, अगर कोई सिद्ध है तो प्रेम में है। हम दुश्मन से भी प्रेम कर सके, ये सिद्धता है।
और प्रेम नहीं तो परमेश्वर नहीं। जिसके यहाँ प्रेम नहीं उसके अंदर परमेश्वर नहीं। और प्रेम केवल पड़ोसी से नहीं, अपने दुश्मनों से भी प्रेम करने की बात शक्ति प्रभु देता है। और इसीलिए यीशु मसीह ने जानते थे कि हम दुर्बल मनुष्य हैं, हमें सहायक की जरूरत है, हमें पवित्र आत्मा की जरूरत है जो हमारा सहायक बन के हमारे अंदर रहे और हमें शक्ति दे, हमें सामर्थ्य दे कि हम उन सब बुराइयों पर जिन्हें लेकर हम जन्म लेते हैं अधिकार ले सकें, उन पर जय पा सकें, और तभी हम सिद्धता की ओर बढ़ेंगे। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करें कि हम लोग सब सिद्ध बने और प्रेम में सिद्ध बने। और प्रेम अपने पड़ोसी से किसी बात की जलन नहीं रखता। आइए हम प्रार्थना करेंगे। यदि आप अपने घरों पर हैं तो अपने घरों पर यूट्यूब से देख रहे हैं, अपने स्थानों पर खड़े हो जाएंगे। एक हाथ सीने पर रखेंगे, दूसरा ऊपर उठाएंगे। अगर कोई बीमारी और तकलीफ आपके शरीर में है तो एक हाथ ऊपर उठा लीजिए, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। आप जहां भी हो आप वहीं रहिए, अपने घरों पर सुरक्षित रहिए, घरों पर बाहर मत निकलिए। टीका जरूर लगवाइए, टीका लगने से आपकी हिफाजत होगी, इस महामारी से आप बचेंगे। सुरक्षित रहिए, मास्क लगाइए, दूरी रखिए, जो भी डॉक्टर और शासन प्रशासन बताए उसको मानिए। हे परम प्रधान परमेश्वर पिता, आज हम अपने देश प्रदेश और अपने इलाहाबाद उत्तर प्रदेश सभी लोगों के लिए दुआ करते हैं। इस महामारी से और तीसरी लहर से हमारे मनुष्यों को बचाइए, ताकि ये संसार पर जय पाएं और जयवंत जीवन जिएं, सिद्ध जीवन जिएं और प्रेम में सिद्ध होकर परमेश्वर की उपस्थिति और परमेश्वर की ज्योति को इस अंधकार में जलाएं, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। अब परम प्रधान परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र, परमेश्वर पवित्र आत्मा अपना हाथ बढ़ाकर तुम्हें छुए, तुम्हें आशीष दे, तुम्हारी रक्षा करे। प्रभु परमेश्वर अपने मुख का प्रकाश तुम पर चमकाए, तुम पर अनुग्रह करे और तुम्हारे संग संग जाए और सुरक्षित रखे, यीशु के नाम से, आमीन।